इस फीडियो में हम करने वाले हैं वूट्ज रियक्शन, फिटिक रियक्शन एंड वूट्ज फिटिक रियक्शन को याद करने का simple सा method देखो, reaction से पहले आपको एक छोटी सी बात पताता हूं देखो, alkyl group क्या होता है, arryl group क्या होता है तो simple सी शब्दों में बात करेंगे, कोई scientific language नहीं, देखो, जहाँ पर आपको ये ऐसा group मिल जाए, R group, R group जहाँ मिल जाए, वो simply होता है, alkyl group, और ऐसा जहाँ पर aromatic, benzene जैसा, ऐसा group जहाँ मिल जाए, वो होता है aryle, alkyl and aryle, ठीक है, देखो, बहुत simple है, first reaction में हम सिर्फ alkyl group का यूज़ करेंगे, second reaction में हम सिर्फ aryle group का यूज़ करेंगे, और third reaction में हम इन दोनों का mixture कर देंगे, एक alkyl group और एक aryle group, तो जिस reaction में हम सिर्फ alkyl group का यूज़ कर रहे हैं, ये देखो, RxRx, ये RR मतलब alkyl group, उसको हम बोल देंगे wood reaction, और जिस reaction में हम दोनों aryle group का य अर याल-आराइल उसको हम बोल देंगे फीटिघ रियक्षन तो जीसिमें यूज कर रहे हैंने तो जिसमें एक अलकायैल है और ऐक अरायल ग्रूप है तो दोनों का मिक्सचर यूज कर रहे हैं तो नाम भी हो जाएक का mixture बूर्ज फिटिग reaction अब आपको सिर्फ एक confusion हो सकती है बूर्ज और फिटिग के बीच में कि कौन सी अलकाइल वाली थी कौन सी अराइल वाली थी तो देखो इसकी सिंपल सी ट्रिक है देखो यह cyclic compound है यह याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ यह cyclic compound है तो जो cycle चलाता है वो fit रहते है जो cycle चलाता है वो fit रहते है तो cyclic compound वाली आ गई बैल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मैं कोई भी वीडियो अप्लोड करूं आपको उसकी notification मिलती रहे थैंक यू